Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों, Aaj Ke Is Video Me हम Bhim App के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आजकल ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के समय में जब हम Bhim App से किसी के पास भी पैसे भेजते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमारे जो अकाउंट है उससे तो पैसे कट जाते हैं, परंतु जिसके पास हम पैसा भेजना चाहते हैं उसके पास पैसा नहीं पहुंच पाता है। तो इस स्थिति में जो हमारा पैसा या तो पेंडिंग शो करता है या फिर फेल शो कर देता है। सो उस स्थिति में हम क्या करें, कहाँ कंप्लेन करें कि जो हमारे पैसे हैं या तो हमारे अकाउंट में वापस आ जाए या फिर जिसके पास हम पैसा भेजना चाह रहे हैं उसके अकाउंट में वापस आ जाए। तो दोस्तों, वही मैं आपको कंप्लेन किस तरह से करना है, कैसे करना है, क्या-क्या कंप्लेन में आपको क्या-क्या शो करना है, वही मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें, बीच में आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि अगर आपने किसी भी एक पॉइंट को स्किप कर दिया तो आप कंप्लेन नहीं कर पाओगे और आपके पैसे वापस नहीं आएंगे। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यानपूर्वक देखें, एक-एक जो पॉइंट है उनको समझें और मेरे बताए अनुसार कंप्लेन करें। मैं आपको हंड्रेड परसेंट भरोसा दिलाता हूं कि आपके जो पैसे हैं वो ज़रूर वापस आएंगे। तो दोस्तों, इसी के ऊपर आज हम बात करेंगे, तो बने रहिए आपके अपने YouTube channel Tech Yadav के साथ। तो दोस्तों, आप इसके लिए यानी कंप्लेन के लिए आप सबसे पहले जो अपने फ़ोन में जो Bhim App है, आप Bhim App को आपको ओपन कर लेना है। हम Bhim App के द्वारा ही जो है कंप्लेन दर्ज करेंगे। तो आप सबसे पहले Bhim App को ओपन करें। आपने Bhim App में जो भी आपने अगर पासवर्ड या फिंगर जो भी आपने लगा रखा है वो डालें। जैसे ही आप डालोगे इस तरह से जो Bhim App का होम पेज है वो खुल के आपके सामने आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, Bhim App में सबसे नीचे साइड में तीन ऑप्शन है, होम, प्रोफाइल और ट्रांजैक्शन। आपको क्या करना, ट्रांजैक्शन के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, जो आपका ट्रांजैक्शन का ऑप्शन है। जैसे ही दोस्तों आप ट्रांजैक्शन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके जो भी ट्रांजैक्शन है वो आपके सामने शो हो जाएंगे। उसमें से जो आपका ट्रांजैक्शन फेल हुआ है या पेंडिंग हुआ है, सक्सेस नहीं हुआ है, वो उसके ट्रांजैक्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप देखोगे कि उसमें लिखा हुआ होगा पेमेंट इनिशियल, पेमेंट प्रोसेसिंग और जो है पेमेंट फेल, यानी आपका पेमेंट जो है फेल हुआ। सबसे पहली बात ये कंफर्म हो गई है कि हमारा जो पेमेंट है वो फेल हुआ है, लेकिन हमारे अकाउंट से पेमेंट डेबिट हो गया है, यानी कट चुका है। अभी आप इसमें देखोगे कि इसमें आपकी जो है टू यूपीआई आईडी, इसमें आपकी किस कारण से पेमेंट फेल हुआ है वो रीजन भी आपको दिया हुआ होगा। अभी आपको क्या करना, इसमें सबसे नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट अस। कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करोगे तो नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा। नेक्स्ट पेज में आपको जो है एक फ़ोन नंबर भी दिखाई देगा कि आप यहाँ पर कॉल कर लो। परंतु दोस्तों मैं आपको एक सलाह देता हूँ कि आप इस फ़ोन नंबर के ऊपर कॉल ना करें, क्योंकि आप हैक हो जाओगे, आपको कोई हैक कर सकता है और आपके सामने एक और बड़ी समस्या आ सकती है। तो मैं आपको सलाह यही दूंगा कि इसके ऊपर आपको एक देख सकते हो Bhim N P C I dot O R G dot in, जो ये वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है, आप वेबसाइट को ओपन करें और वेबसाइट के थ्रू आप जो है अपने पैसों की कंप्लेन करें। जहां तक हो सके आप फ़ोन नंबर, फ़ोन के ऊपर कॉल ना करें, क्योंकि इसमें क्या है पता नहीं रहेगा, कई बार आप हैक कर लिए जाओगे। और मैंने सुना भी है कि हाँ ये ये आप जो है इंफॉर्मेशन दे दो, हम Bhim App से ही बोल रहे हैं और आपके पैसे आ जाएंगे। तो दोस्तों उस समय कोई भी कस्टमर हो, चाहे आप हो चाहे मैं हो, पैसों के लिए हम इंफॉर्मेशन दे देते हैं और फिर पैसे ना आके हमारे अकाउंट से पैसे और कट जाते हैं। तो इसलिए मेरी राय, मेरी सलाह यही है कि आप वेबसाइट के थ्रू जो है कंप्लेन करो। जैसे ही आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी दोस्तों तो इस तरह से आपको यह है शो कर देगी। अभी दोस्तों देखो इसमें कंप्लेन करके ऑप्शन है सबसे ऊपर और सबसे और फिर उसके नीचे ऑप्शन है जैसे transaction, bill payment using Bhim. तो दोस्तों अगर आपका ट्रांजैक्शन से रिलेटेड कोई क्यूरी है, कोई कंप्लेन है, तो आप उस स्थिति में ट्रांजैक्शन वाला जो ऑप्शन जहां पर मैंने राउंड सर्किल किया है उसके ऊपर आप क्लिक करें। अगर आपकी बिल पेमेंट से रिलेटेड कोई क्यूरी है Bhim App की, ध्यान से सुनना दोस्तों, अगर आपकी बिल पेमेंट से रिलेटेड यानी आपने Bhim App के द्वारा किसी भी प्रकार का अगर कोई बिल पेमेंट किया है, चाहे वो इलेक्ट्रिक बिल हो, चाहे आपने किसी की फीस भरी हो, चाहे आपका पानी का हो, चाहे आपका फोन हो, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, जो नीचे ऑप्शन है बिल पेमेंट यूजिंग भीम, तो बिल पेमेंट यूजिंग भीम वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और अपनी बिल से रिलेटेड जो क्यूरी है वो इसमें फिलअप करनी है। पैसों के ट्रांजैक्शन से रिलेटेड वाली क्यूरी है तो ट्रांजैक्शन वाले को आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आपको ट्रांजैक्शन वाले को क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने जो है सबसे पहला ऑप्शन आ जाएगा नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन। इसके ऊपर तो इसमें आप जब नेचर को सेलेक्ट करोगे तो इसमें आपको दो ऑप्शन शो करेंगे।
पर्सन टू पर्सन और पर्सन टू मर्चेंट, यानी जो आपने किसको पर्सन टू पर्सन को या पर्सन टू मर्चेंट, यानी व्यक्ति, आपने किसी व्यक्ति विशेष को पैसे दिए हैं, या फिर सेकंड ऑप्शन है जैसे मर्चेंट या किसी व्यापारी या बिजनेस से रिलेटेड व्यक्ति को पैसे दिए हैं। तो इसमें दोनों ऑप्शनों में से जो ऑप्शन आपको सूट करे जैसे वही ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद में, इसके बाद में इश्यू टाइप, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है इसमें है, इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो इसमें आपको वो चीज़ सेलेक्ट करनी है जो आपका पीछे आपकी जो ट्रांजैक्शन में आपको रीजन में आपको शो किया है कि आपका जो पेमेंट है किस वजह से फेल हुआ है। तो इसमें दोस्तों ध्यानपूर्वक इन ऑप्शनों को आपको पढ़ना है और वही सूटेबल ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे पहला है amount debited but not credit to beneficiary account, यानी आपके खाते से पैसे कट गया है परंतु जिसके पास भेजना चाह रहे हो उसके पास पेमेंट नहीं पहुंचा है, तो ये फर्स्ट वाला सेलेक्ट करें। Transaction failed but amount debited, transaction fail हो गया लेकिन पैसे कट गए हो तो सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करें। Incorrectly transfer to another account, किसी दूसरे के खाते में इनकरेक्टली, इनकरेक्ट हो गया, किसी दूसरे के खाते में चला गया हो तो ये सेलेक्ट करें। Transaction nine, time out but amount debited in account, time out ले लिया हो परंतु पैसे आपके खाते से कट गए हो तो ये सेलेक्ट करें। फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शन हो गया हो, अगर ये आपका रीजन शो कर रहा हो तो ये शो करें। नेक्स्ट है ट्रांजैक्शन पेंडिंग, ट्रांजैक्शन अगर पेंडिंग शो कर रहा है, आपका पैसे कट गए हो, ट्रांजैक्शन पेंडिंग शो कर रहा है रीजन में, तो ये सेलेक्ट करें। ट्रांजैक्शन नॉट परमिटेड, यानी ट्रांजैक्शन नॉट परमिटेड शो कर रहा है किसी कारणवश, सर्वर की प्रॉब्लम हो सकती है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, बट आपका ट्रांजैक्शन नॉट परमिटेड है तो ये ऑप्शन सेलेक्ट करें। ट्रांजैक्शन डिक्लाइंड, यानी ट्रांजैक्शन अगर डिक्लाइंड शो कर रहा है, डिक्लाइंड यानी मना कर रहा है ट्रांजैक्शन, यानी जहां आप भेजना चाह रहे हो जा नहीं रहा है किसी भी कारणवश, तो जो ये ऑप्शन है ये आपको सेलेक्ट करना है। अब थ्रेशोल्ड एक्सीडेड, यानी अगर ये आपके जो ट्रांजैक्शन में रीजन में ये शो कर रहा है तो आप कंप्लेन करते समय दोस्तों आपको ये, ये जो ऑप्शन मैंने बताए हैं इसमें आपके सामने ये ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, तो आपको इन्हीं ऑप्शनों से जो सूटेबल ऑप्शन हो दोस्तों इसमें आपको ऑप्शन सेलेक्ट करते समय ध्यान रखना है, जो ऑप्शन सूटेबल हो, सूटेबल हो यानी वही आपको इसमें डालना है।
फिर भी दोस्तों आपको समझ में नहीं आ रहा है कुछ भी तो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा कि ये ऑप्शन आप इसमें फिलअप करें। दोस्तों जो नेक्स्ट है वो है कमेंट्स का, यानी कमेंट्स वाले ऑप्शन में आपको क्या करना है कि आपको थोड़ा बहुत लिख देना है कि आपने कितने रुपए का ट्रांजैक्शन था, कब ट्रांजैक्शन था, इसके बाद में किस बैंक से किस बैंक में आपने ट्रांजैक्शन किया, तो इससे रिलेटेड आपको थोड़ा बना के लिख देना। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों ट्रांजैक्शन आईडी। तो जैसे ही आप, आप जो ट्रांजैक्शन का आप खोलोगे सबसे पहले तो उसमें ट्रांजैक्शन जो आईडी है वो आपको शो कर देगी। तो वो ट्रांजैक्शन आईडी जो है 12 डिजिट की आपको इसमें फिलअप कर देनी। इसके बाद में दोस्तों बैंक नेम, तो आपको बैंक नेम, तो आपको इसमें जाके जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है सेलेक्ट बैंक नेम, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही आप यहाँ पर आपके सामने एक बैंकों की लिस्ट आ जाएगी। तो आपने आपका जो भी बैंक है, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्र का है या शहरी क्षेत्र का है, जो भी बैंक है वो बैंक नेम आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। आपको इसमें देख लेना है, इसमें इंडिया के जितने भी बैंक हैं, चाहे वो हमारे गांव का बैंक हो या शहरी बैंक हो या किसी भी स्टेट का बैंक हो, इसमें सब बैंक है, तो आप बैंक अपना सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैंने सेलेक्ट कर लिया है इसमें बैंक ऑफ बड़ौदा, आपका जो भी बैंक हो आप सेलेक्ट करें। इसके बाद में है वीपीए यानी वर्चुअल पेमेंट एड्रेस। दोस्तों इसमें आपको क्या करना है कि वीपीए भी एक प्रकार से, जैसे हम किसी के पास फ़ोन नंबर या किसी आईडी, ये एक स्पेशल आईडी होती है किसी भी मतलब पर्टिकुलर की, तो ये एक आईडी होती है। अगर आपने ये आईडी पहले से जनरेट कर रखी है तो वो आप डाल दें, या आपको पता नहीं है कि मेरा वीपीए एड्रेस जो है क्या है, तो उस स्थिति में आप क्या करें, आप फ़ोन पे या गूगल पे या अमेजन से किसी के पास पैसे भेजते होंगे या आपके पास भी पैसे आते होंगे, तो आप उस समय देखना, उस समय आपके पास एक, एक आईडी आएगी, पैसों में जो मैसेज आता है एट दी रेट ये, तो वो ही आपकी वीपीए आईडी होती है, तो वो आप यहाँ से जो है डाल दें। इसके बाद में आ गया अमाउंट, यानी कितने रुपए थे आपके, जितने रुपए आपके पेंडिंग या फेल जो भी शो किया है वो आपको इसमें डाल देना है। इसके बाद में ऑप्शन है डेट ऑफ ट्रांजैक्शन, यानी इसमें दो है मंथ, डे और ईयर, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करके कि क्या क्या था तो वो आपको डाल देना।
नेक्स्ट ऑप्शन है ईमेल आईडी। इसमें आपकी जो है ईमेल आईडी डाल देना है, क्योंकि जब आप जैसे ही इस कंप्लेन को सबमिट करोगे, सबमिट करते ही जो है Bhim App के जो स्टाफ है वो आपकी कंप्लेन को पढ़ेंगे, उनको कोई भी डाउट होगी तो वो उस समय आपको क्या करेंगे, ईमेल के माध्यम से वो आपसे जानकारी जुटाने की कोशिश करेंगे। अगर उनको मान लो कुछ समझ में नहीं आ रहा हो या उनको कुछ और डाउट हो, वो आपसे पूछना चाह रहे हैं, तो इसमें वो क्या करेंगे, ईमेल के माध्यम से आपसे कांटेक्ट करेंगे। तो इसमें आप जो है अपनी ईमेल आईडी को इसमें आपको फिलअप कर देना। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, यानी जिस मोबाइल नंबर से आपने जो ये Bhim App को लिंक कर रखा है वो ही रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपको क्या करना है, इसमें आपको डाल देना है। उससे कोई भी क्यूरी है, कोई भी चीज़ देखना है तो उनको कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद में है please attach your upload bank account statement, यानी दोस्तों इसमें जैसे आपके अकाउंट से तो पैसे मान लो कट गए हैं, यानी आपके अकाउंट से पैसे निकल गए हैं, तो आपको क्या करना है उस स्थिति में जो बैंक स्टेटमेंट है, बैंक स्टेटमेंट की कॉपी आपको इसमें अपलोड कर देनी है। दोस्तों ये अगर कॉपी आप अपलोड नहीं करोगे तो हो सकता है वो भी डाउट में रहे। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, इम्पोर्टेंट है कि उनको भी जो भी Bhim App का स्टाफ इसको पढ़े उनको भी ये कंफर्म हो जाए कि हाँ जो है ये लेटेस्ट कस्टमर का स्टेटमेंट है और पैसे जो है इस अकाउंट से डेबिट हुए हैं। तो इस तरह से आपको है अपनी बैंक की स्टेटमेंट जरूर लगानी। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों मैथ क्वेश्चन। तो ये मैथ क्वेश्चन जैसे यहाँ पर सिक्स प्लस टू, तो नीचे जो बॉक्स है इसमें एट फिलअप करना है, और हो सकता है आपके पास वन प्लस टू या थ्री प्लस वन कुछ भी आ सकता है, प्लस का या मल्टीप्लाई का या डिवाइड का, ये तो यो जो भी आपको आंसर लगे तो वो बॉक्स में आपको सबमिट कर देना। इसके बाद में दोस्तों सबसे नीचे जो ऑप्शन है सबमिट का, तो ये सबमिट कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट करोगे ये कंप्लेन जो है वो Bhim App के स्टाफ के पास चली जाएगी और वो इसके ऊपर पढ़ेंगे इसको, इसको और जो भी उनको क्यूरी लगेगी, जो भी उनको लगेगा कि ये जो है और कस्टमर से पूछना चाहिए या उनके कुछ समझ में नहीं आएगा, तो वो आपसे ईमेल के माध्यम से वो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। तो आपको बार-बार अपना ईमेल भी चेक करते रहना है, जो भी वो आपसे पूछेंगे या कम्युनिकेशन होगा उनका वो ईमेल के माध्यम से ही होता है। तो आपको ये कंप्लेन सबमिट करने के बाद ईमेल को अपना चेक करते रहना है और उनको जो भी ईमेल आए भीम स्टाफ की तरफ से उसकी रिप्लाई देते रहना है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक करें व प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
Thank you for watching my video again. Thank you to all.